नमस्कार, बलिया लाइव के इस खास कार्यक्रम में स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हम बात करने वाले हैं कि मन की शांति के लिए हम क्या करें और मन हमारा बेचैन क्यों रहता है। मन हमारा बेचैन इसलिए रहता है कि हम जिस परिवेश में रहते हैं, जिस वातावरण में हैं, वह बहुत ही नकारात्मक होता जा रहा है। समय जिस तेज़ी से बदल रहा है, इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से नकारात्मक वृत्ति हमारे चारों ओर है। हमारे आसपास, समाज में, ऑफिस में हर आदमी गले तक स्वार्थ में बंधा हुआ है और एक दूसरे के प्रति इतना नेगेटिव थॉट रखता है और अशुद्धता इतनी बढ़ती जा रही है समय के साथ, जिसके कि प्रवाह से हम बच नहीं सकते। एक बहुत बड़ा कारण है कि हम जिस वातावरण में रहते हैं वह हम पर प्रभाव डालता है और हम कई कारणों से दुखी होते हैं, उदास होते हैं। इसका सबसे आसान तरीका यह है इसे निपटने का कि हम यह मान लें कि हमारा जो चिंतन है वह इस तरीके का हो जिसमें कि ऐसी चीज़ें कम असर डालें या ना डालें। और यह तभी हो सकता है जब हम वैसा व्यवहार करें जैसे कि हम खड़े हैं और कोई हवा आई और हमारे शरीर को छू करके चली गई। बहुत मुश्किल है, धीरे धीरे अभ्यास से ये होगा और बहुत बड़े बड़े ज्ञानी लोग इस नकारात्मक माहौल में, परिवेश में पड़ जाते हैं और फिर उसी तरीके का उनका रिएक्शन होता है। देखिए, अभी जो एक साल से हम देख रहे हैं, दुनिया जिस कारण से भी एक ठहरी सी है, बहुत सारे तनाव, अवसाद के वजह हमारे सामने आ रहे हैं। ऐसे बहुत सारे कारण हमारे सामने अचानक आ गए हैं जिसके लिए हम तैयार नहीं थे। और वातावरण की अशुद्धता निश्चित रूप से मनुष्य के विचारों की अशुद्धता के बाद ही आती है। हम सबको तो कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, यदि हम स्वयं को प्रयास करें, शांति से कुछ वक्त स्वयं के लिए दें, चिंतन करें, मनन करें और हम ये तय कर लें कि हम ऐसी बातों का, ऐसे विचारों का, ऐसे लोगों की बातों का अपने ऊपर प्रभाव नहीं पड़ने देंगे। और समय के अनुसार, वक्त के अनुसार जो श्रेष्ठ होगा, जो उचित होगा, वह करेंगे, जो हमारे लिए बेहतर हो, समाज के लिए बेहतर हो। तब शायद हम धीरे धीरे वह जो द्वंद्व है उससे निकल करके शीतलता की ओर बढ़ेंगे। तो इसका अभ्यास हमको करना चाहिए। नमस्कार।